Hello friends, welcome to your YouTube channel gynaecologist medical lectures. मैं doctor Ruchika Garg, associate professor और गायनेकोलॉजिस्ट, और आज हम बात करेंगे कि एचएसजी पे अगर tubal block आता है, आपकी ट्यूब्स ब्लॉक आती हैं, तो आगे हमें क्या करना है, हम उन ट्यूब्स को खोल सकते हैं कि नहीं, या हमें test tube baby के लिए जाना है। तो जो एचएसजी पे मेरा एक वीडियो है, एचएसजी हिस्ट्रोसेल्पिंगोग्राफी में एक डाई डाल के जो है एक्सरे किया जाता है और फिर ट्यूब्स को देखा जाता है। लेकिन एचएसजी में अगर tubal block आया है तो आपको घबराने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। कभी-कभी क्या होता है कि कॉर्नुअल स्पाज्म हो जाता है, यानी कि यूट्रस के यूट्रस और ट्यूब्स जहाँ मिलती हैं वो कॉर्नुआ होता है, वहाँ पे एकदम से नसें सिकुड़ जाती हैं, उस, उस वजह से जो है डाई ट्यूब्स में नहीं जा पाती, तो हो सकता है कि tubal block हमें आ जाए, क्योंकि एचएसजी में फोर्टी परसेंट केसेस में फॉल्स पॉजिटिव tubal block आ जाता है। मतलब एक्चुअल में ट्यूबल ट्यूब्स ब्लॉक नहीं होती हैं, लेकिन आ जाता है स्पाज्म की वजह से। अब दूसरी बात ये भी डिपेंड करती है कि आपकी एक ट्यूब ब्लॉक है कि दो ट्यूब ब्लॉक है। हर महीने जैसे एक एग रिलीज होता है और उसी साइड की ट्यूब जो है उस एग को कैप्चर करती है, अंदर लेती है और स्पर्म से फर्टिलाइजेशन होता है, फिर वो ट्यूब से जाके यूट्रस में जाके इम्प्लांट हो जाता है, चिपक जाता है। तो अगर एक भी ट्यूब अगर आपकी खुली हुई है तो आपकी Pregnancy हो सकती है। तीसरी चीज़ है कि एचएसजी में जो आपकी tubal block है वो किस तरह की है, उसके साथ हाइड्रोसैल्पिंग्स भी है, नसें भी मतलब जो ट्यूब्स हैं वो फूली हुई भी हैं, हाइड्रो मतलब पानी की, और उनमें इन्फेक्शन भी है, क्योंकि हमारे देश में ट्यूबरक्लोसिस का इन्फेक्शन बहुत कॉमन है, एसटीडीज़ हैं जैसे कि क्लमाइडिया है, वो सब भी हो सकती हैं, या फिर इन्फेक्शन तो मोस्ट कॉमन है ही। इसके अलावा कभी आपकी पहले पीआईडी रहा हो, पेल्विक इन्फ्लेमेशन रहा हो, लो, नीचे पेड़ों में दर्द रहा हो और वाइट डिस्चार्ज और क्रॉनिक सर्विसाइटिस, इस सब से भी tubal block हो सकता है, या नीचे से इन्फेक्शन ऊपर जाके ट्यूब्स और ओवरीज आपस में सब चिपक सकती हैं, तो ये हो सकता है। या और भी एंडोमेट्रियोसिस है, या पहले कुछ ऑपरेशंस हुए हों, उनकी वजह से भी ट्यूब ओवरी आपस में चिपक सकती हैं। ये सब कारण होते हैं tubal block के। ठीक है, कभी-कभी एसिम्टोमेटिक ही रहता है, बचपन में कभी कोई इन्फेक्शन हुआ हो, वो अननोटिस्ड चला गया हो और वो मरीज को वैसे कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन वो ट्यूब्स ब्लॉक हो जाती हैं। तो अब हमें क्या करना चाहिए, अगर हमारी एचएसजी पे ट्यूब ब्लॉक है तो इसके बाद हमें लेप्रोस्कोपी के लिए जाना चाहिए। लेप्रोस्कोपी एक डायग्नोस्टिक और थेरेप्यूटिक दोनों तरीका है। मतलब लेप्रोस्कोपी में हम देख भी लेंगे, हम एक डाई डालेंगे और आंखों से स्क्रीन पे हमारे को डाई ट्यूब्स के दोनों एंड से निकलती हुई दिख जाती है, तो हम इजीली बता सकते हैं कि एक्चुअल में ये ट्यूब्स ब्लॉक हैं या ओपन है, क्योंकि हम we can see it.
और उसके साथ ही सपोज़ अगर ब्लॉक है तो हमें ऐसे सेंटर पे कराना चाहिए जहाँ पे हम या तो ट्यूबल कैनुलेशन कर सकें, मतलब ट्यूब्स में तार डाल के उनको खोल सकें, क्योंकि जो कॉर्नुअल ब्लॉक होता है, कॉर्नुआ यूट्रस और ट्यूब्स की जंक्शन पर, वो भी फोर्टी फिफ्टी परसेंट केसेस में खुल जाता है। या दूसरा तरीका है कि हम जो है रिकैनुलेशन कर दें कि जो ट्यूब्स के जो जिस एरिया को ब्लॉक है उसको काट के और बाकी दोनों बीच में काट के और बाकी दोनों को फिर से जोड़ दें। और तीसरी चीज़ है कि अगर उसके साथ हाइड्रोसेल्पिंग्स हो तो हो सकता है हमें सेल्पिंजेक्टमी करनी पड़े, यानी दोनों ट्यूब्स को काटना पड़े, काट के तब हम आईवीएफ के लिए जाएं, क्योंकि कभी-कभी ट्यूब्स बहुत ज़्यादा सूजी फूली हुई रहती हैं हाइड्रोसेल्पिंग्स, तो उनमें अगर फर्टिलाइज फर्टिलाइज्ड ओवम जाएगा तो वो वो वहीं अटक जाएगा, वो यूट्रस में इम्प्लांट नहीं हो पाएगा, तो उल्टा और एक्टॉपिक Pregnancy यानी कि ट्यूब में Pregnancy रहने के चांसेस हो जाएंगी। तो वो और एक अलग टॉपिक है जो आप मेरा वीडियो देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप लाइक सब्सक्राइब कर सकते हैं और फ्रेंड से शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो हाइड्रोसेल्पिंग्स को हम ट्यूब्स को काट के फिर हम test tube baby के लिए जा सकते हैं। तो अब ये बात आती है कि अगर हमारा tubal block आया है लेप्रोस्कोपी पे, तो कुछ महीने अगर सपोज़ इन्फेक्शन है, ट्यूबरकुलोसिस का इन्फेक्शन है, उसमें छोटे-छोटे डॉट्स, ट्यूबरकल्स और एसोसिएटेड चीज़ें हम देख सकते हैं, तो हम तीन से छः महीने तक एंटी ट्यूबरकुलर ट्रीटमेंट भी दे सकते हैं मरीज को। उससे भी उसके फ्यूचर Pregnancy के चांसेस भी बन जाएंगे। कभी-कभी कॉस्ट कंसर्न रहते हैं, कॉस्ट की वजह से लोग IVF या test tube baby नहीं करा पाते। तो test tube baby में क्या है कि हम जो है ट्यूब्स को बाईपास करके हम जो स्पर्म और ओवा को टेस्ट ट्यूब में फ्यूज़ करा के और फिर हम उसको यूट्रस में रख देते हैं। तो इस तरह से तो आप जो है डायरेक्ट IVF के लिए न जाके तीन से छः महीने एटीटी भी ले सकते हैं, एंटी ट्यूबरकुलर ट्रीटमेंट और, और इन्फेक्शन का ट्रीटमेंट। लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपकी और सारी चीज़ें कैसी हैं। सिर्फ अगर आपकी ट्यूब्स ही ख़राब हैं और आपकी एज बहुत ज़्यादा नहीं है, आपकी मतलब शादी को बहुत ज़्यादा साल नहीं हुए, दो तीन साल ही हुए हैं, तो काफ़ी चीज़ें देख के फिर डॉक्टर आपको डिसाइड कर, कराएंगे। या फिर आपको साथ में कुछ और भी बीमारियां हैं, आपको ओवेरियन रिजर्व कम है, एएमएच कम है आपका, तो फिर आपको डायरेक्ट भी डॉक्टर IVF के लिए कह सकते हैं। क्योंकि जो नेचुरल Pregnancy होती है वो कितना भी ट्यूब्स का ट्रीटमेंट के लिए तीन से छः महीने, नौ महीने, एक साल भी लग सकता है, लेकिन IVF में जो है एक साइकिल में भी चालीस से पचास परसेंट सक्सेस हो सकता है। तो thank you for watching this video.